जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर शेरनियों। लाडलो, मैंने दो दिन पहले एक वीडियो बनाया था, आप सबने देखा होगा कि शहीदों का अपमान नहीं सहेगा हिन्दुस्तान। इसमें भारत के जो पहले agniveer amritpal singh जी, उनके ऊपर ये वीडियो था और काफी सारे बच्चों ने इस वीडियो में जो प्रतिक्रिया दी है, जो कि भारतीय सेना ने दी है, उसके हिसाब से भारतीय सेना ने, जैसे आप सभी को पता है, ये भारत के पहले agniveer है जो शहीद हो गए हैं। ठीक है, आप जब देखोगे यहां पर देखिए रैंक जो इनकी लिखी हुई है उसमें भी लिखा हुआ agniveer. बहुत सारे लोग जो agniveer के समर्थक थे उन्होंने इसको बहुत दिल से अपनाया था और बोला ये बहुत अच्छी पॉलिसी है। तो जब आपके बच्चों के साथ ऐसा होगा ना, तब आपको पता चलेगा। इनकी रैंक है उसमें सिर्फ agniveer लिखा रहता है, नहीं तो सिपाही लिखा रहता है या आर्मी का जवान, वहां पर लिखा हुआ agniveer. और ये इनकी जो अर्थी को अंतिम कंधा है वो इन्हीं के माता बहन और पिता दे रहे हैं। ठीक है, ये पीछे इन्हीं के पिता है, ये इनकी बहन, माता या बहन है। वही लोग, आप सभी को पता है, इनको गार्ड ऑफ ऑनर नहीं दिया गया। इसके पीछे जो रीजन निकल गया है उसके बारे में, जैसे कि एक हमने पोल भी इस पे क्रिएट किया था कि आपको क्या लगता है कि शहीद amritpal singh जी को गार्ड ऑफ ऑनर देना चाहिए, भारतीय सेना को उनका सम्मान करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। इसी जब ये वीडियो काफी वायरल हुए, ऐसे और भी लोगों ने कुछ वीडियो बनाई इस मुद्दे पे, उस पे फिर भारतीय सेना ने रिप्लाई करते हुए एक नोटिस जारी किया। उसमें उन्होंने लिखा कि शहीद amritpal singh जी की जो, जो शहीद हुए हैं उनका हमको भी दुख है, लेकिन उन्होंने आत्महत्या की और आत्महत्या करने वालों को भारतीय सेना सम्मान नहीं करती। ठीक है, अब इसी के ऊपर हमने एक पोल क्रिएट किया था जिसका परिणाम यह है कि हमने पूछा था कि हाल ही में शहीद हुए amritpal singh जी के लिए भारतीय सेना ने कहा है कि उन्होंने आत्महत्या की, इसलिए उनको गार्ड ऑफ ऑनर नहीं दिया गया। आपका क्या मत है, क्या शहीद amritpal singh जी को गार्ड ऑफ ऑनर दिया जाना चाहिए? इसमें इक्यानवे प्रतिशत लोगों ने वोट किया दिया जाना चाहिए, पांच प्रतिशत लोगों ने कहा नहीं दिया जाना चाहिए, चार परसेंट लोगों ने कहा कह नहीं सकते। लगभग पैंतीस हजार लोगों ने इस पोल में हिस्सा लिया था। ठीक है, इसमें से मैं आपको कुछ कमेंट्स भी पढ़ के दिखाता हूं, जो काफी सारे लोगों ने इसके ऊपर कमेंट्स भी किए हैं वो भी मैं आपको दिखाता हूं। कमेंट्स में लिखते हैं, मैं भी भारतीय फौज में रहा हूं, आत्महत्या केस में गार्ड ऑफ ऑनर नहीं दिया जाता और ऐसा मेरे परिवार के साथ हुआ है, लेकिन यह गलत है, यह सब फौज की नजर में हुआ है, हमने तो अपने बेटा खोया है। इन्होंने कमेंट किया कि मैं भी भारतीय फौज में हूं और ऐसा होता है, उनको भी गार्ड ऑफ ऑनर नहीं दिया जाता है। ये बात बिल्कुल सही है कि भारतीय सेना में अगर कोई आत्महत्या करता है तो उसको गार्ड ऑफ ऑनर नहीं दिया जाता है, लेकिन यह गलत है क्योंकि हमने तो अपना बेटा खोया है। दूसरा, गार्ड ऑफ ऑनर दे दिया तो चार साल का सिस्टम खत्म करे।
ठीक है, कोई निशान, कोई इंसान फौज में कमजोर दिल का होता नहीं है, आगे ना जो देश की सेवा करता है वो आत्महत्या कैसे कर सकता है, देशभक्त हमेशा शहीद ही होते हैं। ये किसी बच्चे की राय है, उसने कहा कि देशभक्त शहीद के होते हैं, उनको गार्ड ऑफ ऑनर देना चाहिए। इसके अलावा कुछ और भी कमेंट्स आए, जो गलती से कुछ हो गया होगा इसका मतलब ये तो नहीं कि शहीद ही ना हो और ना ही कहे ना ही सलामी दे उसे। जय हो amritpal singh ji, there is a about government saying, यानी ध्यान रखना जो भी इसके बारे में बोला गया था आत्महत्या के ऊपर, उसमें बहुत सारे लोगों ने अपने अपने कमेंट दिए। उसमें ज्यादातर लोगों ने ये कहा कि आत्महत्या अगर की भी है तो उसके तो इसके पीछे का रीजन क्या है वो जानना बहुत जरूरी है कि इन्होंने आत्महत्या क्यों की। और भारतीय सेना में अगर कोई भर्ती होता तो उसका बहुत कम चांस रहता है कि आत्महत्या करता है। देखिए इस बात को तो मैं सहमत नहीं करूंगा, क्योंकि कई बार परिवार की परिस्थितियों के हिसाब से भी आत्महत्या कर लेते हैं जवान। लेकिन इनके माता पिता का अगर आप बयान सुनोगे, वो साफ इनकार कर रहे हैं कि हमारा बच्चा आत्महत्या कर ही नहीं सकता थी, वो तो अपनी बहन की एंगेजमेंट में आने वाला था, उसने दो दिन एक दिन पहले ही कॉल करके हमको बताया था और बहुत खुश था, तो वो तो किसी भी कंडीशन में आत्महत्या नहीं कर सकता है। हो सकता है उसके साथ में कोई दुर्घटना हो गई हो, लेकिन भारतीय सेना को उसको सम्मान जरूर देना चाहिए। क्यों? क्योंकि वो सेना में रहते हुए शहीद हुआ देश के लिए, हो सकता है दुश्मन की गोली से नहीं हुआ, लेकिन उसकी जो मृत्यु हुई है वो सेना में हुई है, तो उसको कुछ तो सम्मान मिलना चाहिए अगर वो agniveer है तो भी। और भी बहुत सारे लोगों ने अलग-अलग इसके ऊपर अपने विचार रखे, होना चाहिए गार्ड ऑफ ऑनर। ये जो पांच परसेंट लोग हैं ये वही है जो अपने घर में कोई मरता है तब रोते हैं, अपना दर्द अपना और का भाड़ में फेंके, यानी अपना दर्द तो समझे दूसरों का भाड़ में फेंके। इस प्रकार ये पांच परसेंट इनके ऊपर कहा गया है जिसने भी कहा है। अब मैं यहां पे आप पे एक क्वेश्चन पूछता हूं कि आप यहां पर तो सही और गलत बताने वाले बहुत सारे लोग आ गए हैं कि अगर इन्होंने आत्महत्या की है तो इनको गार्ड ऑफ ऑनर नहीं देना चाहिए। चलिए मैं आपको कुछ छोटी सी चीज दिखाता हूं, मुझे उसका जवाब चाहिए आपसे, इसके अलावा और कुछ नहीं चाहिए। एक बच्चे ने और भी कुछ लिखा है, देखते हैं क्या लिखा है। इस मुद्दे को ट्विटर के जरिए सरकार तक पहुंचाना चाहिए, ये भी अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है जिसने भी लिखी है। अब मैं आपको यहां पर एक चीज और पूछना चाहता हूं, ये वाला, चलिए गार्ड ऑफ ऑनर तो आपका मुद्दा है कि आपने नहीं दिया कि वो गलत है, तो ये क्या सही है? जो हमारे देश के वीर सपूत पुलवामा में शहीद हुए थे उनको आप भूल गए और आज इनका स्वागत इस प्रकार से हो रहा है, तो ये गलत नहीं है? इनका सम्मान कर सकते हो। देश का जो बेटा खोया है, अगर उसने किसी भी कारणवश उसकी अगर मान के चलिए मृत्यु होगी, उसके लिए तो आप बहुत सारे लोग खड़े हो गए कि उसको सम्मान मिलना चाहिए, नहीं मिलना चाहिए। अगर उनको सम्मान नहीं तो इनको किस बात का सम्मान मिलना चाहिए? इनको किस बात का? सिर्फ इसलिए कि टिकट बेच सके स्टेडियमों में? क्यों भारत पाकिस्तान का मैच, जब इस प्रकार के हमारे को जख्म दे रखे हैं पाकिस्तान ने, उसके बावजूद क्यों क्यों ऐसा करता है बार बार? अरे इनको किस बात का सम्मान दिया जा रहा है फिर? ये ये क्या है, नाच कूद के दिखाया जा रहा है इनके सामने, इनको किस बात का सम्मान? तब आप लोग कहां चले जाते हो? तो इनको भी तो नहीं दिया जाना चाहिए ना सम्मान। ये भूल गए दिन पुलवामा चौदह फरवरी, याद कर लो, भूल गए तो गूगल पर सर्च करके क्या हुआ था इस दिन। इनके जख्म इतने जल्दी कैसे भूल जाते हैं आप? अगर उनको गार्ड ऑफ ऑनर नहीं दिया गया तो गलत यह भी है, इनका सम्मान क्यों किया गया, क्यों बीसीसी द्वारा इनको स्पेशल ट्रीटमेंट दिया गया? इनको बहुत बहुत प्यार से, लाड प्यार से, ओहो मेरा बेटा घर आया जैसे। अरे तो फिर शहीदों के साथ ऐसा क्यों? भले ही वो agniveer है चाहे कुछ भी हो, उनको भी सम्मान देना चाहिए। और इस देश की जनता भी ये चाहती है, लगभग इक्यानवे परसेंट लोग, सोचिए एक बहुमत है इतना बड़ा, वो ये चाहते हैं कि शहीदों का सम्मान होना चाहिए, भले उसने ड्यूटी पर रहते हुए किसी भी प्रकार उसकी मृत्यु हुई हो बिना किसी रीजन के। और भारतीय सेना को ऐसा नहीं करना चाहिए कि सामने आके इस प्रकार की बात करें, उसका जरूर सम्मान करना चाहिए। तो आप उनका भी कि अगर इनका सम्मान नहीं तो इन क्रिकेटरों का सम्मान किस बात पे, जिन्होंने हमसे इतने हमारे वीर सपूत छीने हैं, पैंसठ, इकहत्तर, निन्यानवे और पुलवामा। और हर दिन अभी बीते दिन ही ऐसी हर, सामने हरकतें आती है पाकिस्तान की। पाकिस्तान के बयान भी आपने सुने होंगे, वहाँ के मिनिस्टर, वहाँ के पीएम किस प्रकार से बयानबाजी करते हैं हमारे देश के ऊपर, और उसके बावजूद तो जो लोग इसको गलत और सही बता रहे हैं, तो जो सही बता रहे हैं कि इनको नहीं दिया जाना चाहिए, वो उसका भी मुझे बता दीजिए कि उनका सम्मान क्यों दिया गया। ठीक है, आप इस क्वेश्चन का आंसर दे दीजिए। साथ ही आप सब ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर करना ताकि ये मुद्दा उठे और संसद तक जाए और अग्निवीरों के लिए कुछ अच्छे फैसले हो सके। जय हिंद, जय भारत।